सुप्रभात बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का बहुत स्वागत है। आज हम लोग वसंत भाग तीन का पाठ सोलह पढ़ेंगे। इस पाठ में इन्होंने पानी के बारे में बताया है। लेखक ने पानी की कहानी पाठ का नाम है और इसके लेखक हैं रामचंद्र तिवारी। प्रस्तुत पाठ के लेखक रामचंद्र तिवारी हैं। इस पाठ के माध्यम से लेखक ने एक ओस की बूंद की कहानी कही है और एक ओस के ओस के बारे में बताया है। इसमें ओस जो है अपना आप बीती बताती है, ठीक है। अपने आप बीती के माध्यम से वह आ, बताती है कि किस तरह से वह ओस पानी से ओस बनी, वहाँ तक की यात्रा वो कै, उसने कैसे तय की, उसके बारे में वह बताती है। ये कह रही है कि इसमें ये बताया जा रहा है कि उसका निर्माण कैसे होता है, उसका महत्व जीवन, उसका जीवन में क्या महत्व है, कैसे सूर्य की रोशनी से भाप बनकर वह बादल में बदल जाती है। और उसके बाद जो है लेखक ने वैज्ञानिक दृष्टि, तथ्य और कल्पना के सामंजस्य से ओस की, ओस को बूंद के, ओस के बूंद के जीवन को दर्शाया है। अब पाठ के सारांश के बारे में बताते हैं कि पाठ का सारांश क्या है। लेखक अपने रास्ते से जा रहा था कि बेर की झाड़ी के नीचे पहुँचते ही उसके हाथ पर ओस की बूंद आ गिरी। बूंद उसकी कलाई से सकर सरक कर हथेली पर आ गई। अचानक बूंद के दो कण हो गए। उसने सुरीले स्वर में कहा कि वह ओस है और बेर के पेड़ से आई है। लेखक ने बूंद के विचार का विरोध किया और वह बेर के पेड़ से आई है इस बात, तभी उसने इस बात को अविश्वास करके कहा कि पेड़ से कोई फव्वारा निकलता है और वह उसमें से कहाँ से निकल आई है। तब बूंद ने कहा, मैं ओस हूँ जिसे लोग जल और पानी भी कहते हैं तथा पेड़ से आई हूँ। लेखक ने उत्साह उत्सुकतापूर्वक पूछा, क्या पेड़ से में फव्वारा है? लेखक ने अविश्वासपूर्ण रवैया रवैये से लेखक का जो अविश्वासपूर्ण रवैया था उससे जो बूंद है वो बड़ी दुखी हो गई और दुखी होकर लेखक को अपना इतिहास बताना शुरू करती है। उसने कहा, मेरे पूर्वज हाइड्रोजन और ऑक्सीजन नामक दो गैसों के रूप में सूर्य सूर्यमंडल में लपटों के रूप में विद्यमान थे। मेरे पुरखे खुश होकर पृथ्वी के धरातल पर नाचते थे।
एक दिन एक प्रचंड प्रकाश पिंड सूर्य की ओर बढ़ गया, बढ़ रहा था। उसकी भीषण आकर्षण शक्ति के कारण सूर्य का एक भाग टूटकर उसके ऊपर चला गया। सूर्य से टूटा हुआ भाग इतना खिंचाव संभाल न सका और कई टुकड़ों में बट गया। उन्हीं में एक टुकड़ा हमारी पृथ्वी है। प्रारंभ में यह एक बड़ा आग का गोला था, फिर यह ग्रह ठंडा होता चला गया। अरबों वर्ष पहले हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की रासायनिक क्रिया के परिणाम स्वरूप जल बना। उसके चारों ओर असंख्य साथी बर्फ बने पड़े थे। जब सूर्य की किरणें पड़ती थीं तो उसका सौंदर्य निखर उठता था। तब उसे बड़े आनंद की प्राप्ति होती थी। जब तब बड़े आनंद का उसका समय था और यह वर्ष लाख यह वर्ष लाखों वर्ष लाखों वर्ष तक चला। इस तरह का समय उसका लाखों वर्ष तक चला। फिर बूंद बोली, मैं पूरी मही मैं कई महीनों तक सु, सु मैं कई महीनों तक समुद्र में इधर उधर घूमती रही। फिर एक दिन गर्म धारा से भेंट हो गई। फलतः मैं पिघल गई और पानी बनकर समुद्र में मिल गई। बूंद में बूंद में देखा कि बूंद ने देखा कि समुद्र में तो बड़ी चहल पहल है। पानी भले समुद्र का नमक वाला था। जैसे जैसे बूंद पानी की गहराई में गई वैसे वैसे उसे नई से नई जानकारियाँ मिलती चली गई। वह कई जीव वहाँ पर उसने कई तरह के जीव देखे और धीरे धीरे से रेंगने वाले घोंघे, जालीदार मछलियाँ, कई कई मन भारी कछुए तथा हाथों वाली मछलियाँ। कुछ दूरी तक समुद्र में पूरी तरह अंधेरा था। अंधेरे में आगे बढ़ते हुए बूंद की आँखें थक गई। अचानक ही बूंद को एक जीव दिखाई पड़ा जो प्रकाश छोड़ने वाला था। यह एक ऐसी मछली थी जिसमें से एक प्रकार की चमक निकल रही थी। इसके प्रकाश से कितनी ही छोटी छोटी मछलियाँ इसके पास आती और वह उन्हें खाकर अपना पेट भरती रही, भर लेती थी। कुछ और गहराई में जाकर उसने कुछ ही ठिगने छोटे मोटे पत्ते वाले पेड़ देखे जो कि वहाँ पे उगे हुए थे। कई पहाड़ियाँ व घाटियाँ थीं। इसमें कई अंधे और आलसी जीव भी डेरा डाले पड़े थे।
इन इस एक जैसे एक जैसे एक यहाँ पे हम एक ऐसे स्थान पर आए, मतलब पानी अपनी आत्मकथा सुनाते कहती कि हम अपने यहाँ पे एक ऐसे स्थान पर आए जहाँ पृथ्वी पर गर्म, पृथ्वी का गर्भ रह रह कर हिल रहा था। एक बड़ा जोर का धड़ाका हुआ और इस वह और हम बड़ी तेज़ी से बाहर फेंक दिए गए। हम ऊंचे आकाश में उड़ चले। हमें पता चला कि पृथ्वी फट गई है। उसमें उसमें से कई धुआं, रेत, पिघली धातुएं तथा लपटें निकल रही थी। यह दृश्य बहुत ही अनुपम था। लोग उस इसे ज्वालामुखी कहते हैं। बहुत से भाप बहुत से भाप जलकणों के मिलने के कारण हम भारी हो चले थे और नीचे झुक गए और एक बूंद बनकर नीचे कूद गए। हम लोग इधर उधर बिखर गए। मेरी इच्छा बहुत दिनों से चौरस भूमि की थी, इसीलिए मैं एक छोटी सी धारा में मिल गई। बहते बहते मैं एक दिन नगर के पास पहुंची। मुझे एक छोटे से नल ने खींच लिया। अब वहाँ से वह जो है आ, कई दिनों तक वह नल में इधर उधर घूमती रही। वो अपनी कहानी बताते कहती कई दिनों तक मैं नल में इधर उधर घूमती रही। मैं एक ऐसे स्थान पर पहुंची जहां नल टूटा हुआ था। मैं उससे तुरंत निकल भागी और पृथ्वी के अंदर समा गई। अंदर ही अंदर घूमते घूमते मैं इस बेर के पेड़ के पास पहुंची। सूर्य निकल आया था। वह बोली, अब मैं तुम्हारे पास नहीं ठहर सकती, तुम मुझे रोक कर नहीं रख सकते। यह ओस की बूंद आँखों से ओझल हो गई। वहाँ वह जो आ, ओस की बूंद थी वह आँखों से ओझल हो गई। इसमें वो ये आत्मकथात्मक शैली में लिखी गई लिखा गया पाठ है। मतलब कि इसमें पानी जो है अपनी आत्मकथा कहती है। ठीक है, अब आपको एक अवतरण पढ़ती पढ़ के सुनाती हूँ, उसके बाद हम लोग प्रश्नों के माध्यम से उसकी पुनरावृत्ति करेंगे। मैं आगे बढ़ा ही था कि बेर की झाड़ी पर से मोती की एक धारा पाठ सोलह, पानी की कहानी। पानी की कहानी ये पाठ है और हम लोग अभी पुनरावृत्ति करेंगे एक पैराग्राफ के माध्यम से। ठीक है।
तो इसमें पैराग्राफ है, मैं आगे बढ़ा ही था कि बेर की झाड़ी पर से पर से मोती सी एक बूंद मेरे, मोती सी एक बूंद मेरे हाथ पर आ पड़ी। मेरे आश्चर्य का ठिकाना न रहा जब मैंने देखा कि ओस की बूंद मेरी कलाई पर से सरक कर हथेली पर आ गई। मेरी दृष्टि पड़ते ही वह ठहर गई। थोड़ी देर में मुझसे सिता मुझे सितार के तारों की सी झनकार सुनाई देने लगी। मैंने सोचा कि कोई बजा रहा होगा। थोड़ी और दे, थोड़ी चारों ओर देखा, कोई नहीं। फिर अनुपम, फिर अनुभव हुआ कि यह स्वर मेरी हथेली से निकल रहा है। ध्यान से देखने पर मालूम हुआ कि बूंद के दो कण ही दो बूंद के दो कण हो गए हैं और वे दोनों हिल हिल कर यह स्वर उत्पन्न कर रहे हैं, मानो बोल रहे हैं। ठीक है, ये पैराग्राफ है, ये अवतरण है और इसमें से हम लोग प्रश्न उत्तर करेंगे। पाठ के लेखक के नाम के बारे में पूछा गया कि पाठ के लेखक कौन है। इस पाठ के लेखक हैं रामचंद्र तिवारी। ठीक है, इस पाठ के लेखक कौन है? रामचंद्र तिवारी। मुँह बूंद को किसके समान बताया गया? पहले इस अवतरण में अभी हमने जो पढ़ा इसमें बूंद को किसके समान बताया गया है। इस प्रश्न का उत्तर है कि बूंद को मोती के समान बताया गया है। तीसरा है, बूंद कहाँ ठहर गई? बूंद कहाँ ठहर गई? लेखक ये मतलब बताते हैं कि बूंद जो है मेरी कलाई पर से सरक कर हथेली पर आ गई, मतलब हथेली में आकर वह ठहर गई। बूंद के कितने कण हो गए? बूंद के दो कण हो गए। ये उन्होंने बताया कि बूंद के दो कण हो गए और दोनों ऐसे हिल हिल के जैसे लग रहा था दोनों बातें कर रहे हैं। अब अगला अवतरण है, मैं लगभग तीन दिन तक यह सांसत, सांसत का अर्थ क्या है? सांसत का अर्थ है परेशानी या मुश्किल। ठीक है, सांसत, सांसत इसका अर्थ है सांसत, परेशानी। सांसत का अर्थ है परेशानी। परेशानी सांसत भोगती रही। मैं पत्तों के नन्हे नन्हे छेदों से होकर जैसे जैसे जान बचाकर भागी। मैंने सोचा था कि पत्ते पर पहुँचते ही उड़ जाऊँगी, परंतु बाहर निकलने पर ज्ञात हुआ कि रात होने वाली थी और सूर्य जो हमें उड़ने की शक्ति देते हैं जा चुके हैं और वायुमंडल में इतने जलकण उड़ रहे हैं कि मेरे लिए वहाँ स्थान नहीं है। तो मैं अपनी भाग्य पर, अपने भाग्य पर भरोसा कर पत्तों पर ही सिकुड़ी पड़ी रही। अभी जब तुमने देखा तो जान में जान, तुम्हें देखा तो जान में जान आई और रक्षा पाने के लिए तुम्हारी हाथ, तुम्हारे हाथ पर कूद पड़ी। ये लेखक जो है पानी के आत्मकथा के रूप में, पानी मतलब अपने बारे में बता रही है, करिए कि मैं लगभग तीन दिन तक सांसत झेलती रही। जब वहाँ से चली थी पानी की बूंद तो उसके बाद वह बीच में कई दिन तक कष्ट झेलती रही। बोल रही है कि तीन दिन तक मैं सांसत झेलती रही, परेशानी झेलती रही। अब पत्तों के नन्हे नन्हे छेदों से होकर जैसे तैसे जान बचाकर भागी। अब वो बता रही है कि पत्तों का जो छोटा छोटा छेद होता है नन्हा नन्हा, उस छेद से मैं किसी तरह से जान बचाकर वहाँ से भाग खड़ी हुई। मैंने सोचा था कि पत्ते पर पहुँचते ही उड़ जाऊँगी। वो बूंद बता रही है कि पत्ते पर पहुँचते ही वह उड़ जाएगी, ऐसा उसने बताया था। परंतु बाहर निकलने पर ज्ञात हुआ, ज्ञात ज्ञात होना माने पता चलना, ज्ञात मतलब पता, ठीक है। ज्ञात हुआ, ज्ञात हुआ कि बाहर निकलने पर उसे ये पता चला कि ज्ञात हुआ कि रात होने वाली है। उसे ये पता चला कि बाहर रात होने वाली है। जब वो बाहर वहाँ से निकली तो उसे ये पता चला। और सूर्य जो हमें उड़ने की सांसत, उड़ने की शक्ति देते हैं, जा चुके हैं। अब उसे ये मतलब रात होने वाली थी तो सूर्य जो है अस्त हो गए थे, इसीलिए कह रहे कह रही है कि जब सूर्य जिससे कि वह उड़ने की शक्ति प्राप्त करती है वह जो है अस्त हो चुके हैं, जा मतलब जा चुके थे, यानी अस्त हो चुके थे। और वायुमंडल में इतने जलकण उड़ रहे थे कि मेरे लिए वहाँ स्थान नहीं है। और कह रही है कि वायुमंडल में इतने जलकण उड़ रहे थे कि उस वहाँ पे उसका रहना, रहने के लिए उसके लिए कोई स्थान नहीं था। मैं अपने भाग्य पर भरोसा करके कर के पत्तों पर <clears throat> पत्तों पर ही सिकुड़ सिकुड़ी पड़ी रही। कहती है कि मैं अपने भाग्य पर भरोसा मैंने की किया और उसी पत्ते पे वो सिकुड़ी पड़ी रही। अभी जब तुम्हें देखा तो जान में जान आई और रक्षा पाने के लिए तुम्हारे हाथ पर कूद पड़ी। और लेखक से कहती कि अभी जब मैंने तुम्हें देखा तो मेरी जान में जान आई और रक्षा पाने के लिए मतलब अपने अपने को सुरक्षित बनाए रखने के लिए, रक्षा पाने के लिए, प्राणों की रक्षा के लिए मैं तुम्हारे हाथों पे कूद पड़ी हूँ, ये उसने अपने बारे में बताया। ठीक है, अब कुछ प्रश्न। प्रश्न ये है कि बूंद तीन दिन तक कहाँ सांसत झेलती रही? बूंद तीन दिन तक कहाँ सांसत झेलती रही? इस प्रश्न का उत्तर है कि पेड़ के पत्तियों में बूंद जो है तीन दिन तक सांसत झेलती रही। ठीक है, बूंद जो है तीन दिन तक पत्तों में सांसत झेलती रही। अब अगला प्रश्न है कि वह लेखक के हाथ पर क्यों कूदी? वह लेखक के हाथ पर क्यों कूदी? इस प्रश्न का उत्तर है कि उसे सुबह तक का सहारा चाहिए था, मतलब सुबह होने तक का एक सहारा चाहिए था, इसीलिए वह लेखक के हाथों पर कूद पड़ी। वह सुबह होने का इंतज़ार कर रही थी, उसको तब तक प्राण की रक्षा अपनी करनी थी और इसीलिए वह लेखक के हाथों पर कूद पड़ी। तीसरा है कि बूंद ने रात कहाँ बिताई? इस प्रश्न का उत्तर है कि बूंद ने रात कहाँ बिताई? बूंद ने पेड़ की पत्तियों पर रात बिताई। बूंद ने पेड़ की पत्तियों पर रात बिताई। और चौथा प्रश्न है कि सांसद शब्द का अर्थ क्या है? सांसद शब्द का अर्थ क्या है? सांसद शब्द का आपको अभी हमने बताया कि सांसद शब्द का अर्थ है परेशानी या पीड़ा या दुख, कुछ भी आप बोल सकते हैं, कष्ट, है ना। तो इसका अर्थ हो जाएगा पीड़ा या दुख। अब हम लोग अगला अवतरण पढ़ते हैं। अगले अवतरण में समुद्र का भाग बनकर मैंने जो दृश्य देखा वह वर्णनातीत, वर्णनातीत, वर्णन से परे, वर्णनातीत, वर्णनातीत मतलब वर्णन से परे, वर्णनातीत माने वर्णन से परे, मतलब उसका हम वर्णन नहीं कर सकते हैं, वो वर्णन से परे है, वर्णनातीत है। मैं अभी तक समझती थी कि समुद्र में मेरे, समुद्र में केवल मेरे भाई बंधुओं, बंधु बांधवों का ही राज्य है, परंतु अब ज्ञात हुआ कि समुद्र में चहल पहल वास्तव में दूसरी, दूसरे जीवों की है और उसमें निरा नमक भरा हुआ है। निरा का अर्थ होता है केवल, निरा, निरा का अर्थ क्या है? केवल। निरा नमक भरा हुआ है। आ, पर धीरे धीरे सब सहन हो चला। यहाँ पे एक दिन मेरे जी में आया कि मैं समुद्र के ऊपर तो बहुत घूम चुकी हूँ, भीतर चलकर भी देखना चाहिए कि क्या है। इस कार्य के लिए मैंने गहरे जाना प्रारंभ कर दिया। मार्ग में मैंने विचित्र विचित्र जीव देखे। विचित्र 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 माने अनोखा, ठीक है। विचित्र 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 का अर्थ है अनोखा, अनोखे। विचित्र का अर्थ है अनोखा। अनोखे अनोखे हमने जीव देखे। और उसके बाद जो है कह रहे हैं कि मैंने अत्यंत धीरे धीरे रेंगने वाले घोंघे, जालीदार मछलियाँ, कई कई मन भारी कछुए और हाथों वाली मछलियाँ देखी। एक मछली देखी, ऐसी देखी जो मनुष्य के से कई गुना लंबी थी और उसे आठ हाथ थे और वह इन हाथों से अपने शिकार को जकड़ लेती है। ये अवतरण है। अब हम लोग इसका अर्थ जानेंगे कि समुद्र से भागकर जब वह चली तो उसे लगा कि उसके जो है उसके साथ बहुत सारे उसके भाई बंधु पूरे उसमें रहते हैं और ये सोच करके वह वहाँ पे चली थी, ठीक है। अब वो फिर लेकिन जब जा कर के उसके अंदर जाती है, पहुँचती है, तब उसे पता चलता है कि उसका जो है वहाँ पे उसके भाई बंधु के अलावा बहुत ही दूसरे दूसरे लोग भी रहते हैं। उसको ऐसा लगा था पानी की बूंद को कि उसके भाई बंधु के अलावा समुद्र में और कोई नहीं रहता, मतलब सब भाई मतलब जल के ही अलग अलग रूप में, जल ही अलग अलग रूप में है। परंतु उसने अंदर जाकर देखा कि नहीं, ऐसा नहीं है। उसमें विचित्र विचित्र जीव उसने देखे और वह उस जीवों में कुछ धीरे धीरे रेंगने वाले घोंघे थे, जालीदार मछलियाँ थीं और कई कई मन भारी कछुए थे और हाथों वाली मछलियाँ देखी। एक मछली ऐसी देखी जो मनुष्य से कई गुना लंबी थी। अब उसके हाथ आ, उसके आठ आठ हाथ थे और वह इन हाथों से अपने शिकार को जकड़ लेती थी। तो इस प्रकार उसने देखे कि बहुत तरह के वहाँ पे जीव जंतु थे। अब इस अवतरण से हम लोग कुछ प्रश्न जानेंगे और उसके अनुसार उसके आधार पर हम पुनरावृत्ति करेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न है कि लेखक ने समुद्र का कौन कौन सा भाग देखा? लेखक ने समुद्र का कौन सा भाग देखा? लेखक ने समुद्र का जो है निचला भाग देखा, एकदम अंदर का भाग समुद्र का उसने देखा। ठीक है, इसमें जो है आ, मतलब कि उसमें जो है पानी की बूंद को उन्होंने देखा, उसने देखा और पाया कि पानी की बूंद, पानी जो है वह निरा नमक उसमें मिला हुआ है। और दूसरा है निरा नमक कहाँ भरा हुआ था? नीरा नमक जो है वह समुद्र के जल में था, आ, ऐसा उसने अनुभव किया। बूंद ने इनमें कौन सा जीव नहीं देखा नहीं देखा था? बूंद ने इनमें कौन सा मतलब समुद्र में जैसे कि मगरमच्छ, घड़ियाल और कछुआ तथा मछलियाँ, इन ये चार तरह के इसमें विकल्प दिए हुए हैं। इसमें हमें चुनना है कि कौन सा जीव उन्हें उनने नहीं देखा था। तो उसमें जो है मगरमच्छ उसने नहीं देखा था, समुद्र में उसने मगरमच्छ नहीं देखा था। अगला प्रश्न है कि मछली शिकार को कैसे पकड़ती थी? मछली शिकार को कैसे पकड़ती थी, ये अगला प्रश्न है। तो इसका उत्तर है कि मछली अपने शिकार को हाथों से पकड़ती थी। ठीक है, तो अगला प्रश्न है, अगला अवतरण है कि मैं अपने दूसरे भाइयों के पीछे पीछे चट्टान में घुस गई। कई वर्षों में कई मील मोटी चट्टान में घुसकर हम पृथ्वी के भीतर एक खोखले स्थान में खोखले स्थान में निकले और एक स्थान पर इकट्ठा होकर हम लोगों से हाँ हम लोगों ने सोचा कि क्या करना चाहिए। कुछ ही सम्मति, कुछ की सम्मति थी कि कुछ की सम्मति में वहीं पड़े रहना ठीक होगा, परंतु हम में कुछ उत्साही युवा भी थे। वे इस स्वर में, एक स्वर में बोले, हम खोज करेंगे, पृथ्वी के हृदय में घुस घूम घूम कर हम देखेंगे कि भीतर क्या छुपा है। अब हम शोर मचाते हुए आगे बढ़े तो एक ऐसे स्थान पर पहुँचे जहाँ ठोस वस्तु का नाम भी न था। बड़ी बड़ी चट्टानें लाल पीली पड़ी थी और नाना प्रकार की धातुएँ इधर उधर बहने में उतावली हो रही थी। यहाँ पे ये बता रहे हैं कि मैं जो बूंद है वो अपनी कहानी बताते हुए कहती है कि मैं दूसरे अपने उन उसके जो दूसरे भाई बहन थे उन्हीं के पीछे पीछे वह चट्टान में घुस गई और उसके बाद जो है कई वर्षों तक उन्होंने कई मील तक की यात्रा की। मोटी चट्टान में घुस कर हम पृथ्वी के भीतर एक खोखले स्थान में से निकले। वो जब चट्टान में घुसी तो पृथ्वी के भीतर अंदर अंदर जाते हुए वो एक खोखले स्थान से निकली। खोखला मतलब क्या होता है? जहाँ पे एक ऐसा स्थान जहाँ पे बीच में जगह हो, है ना, सुराग की तरह हो, तो उसको बोलते हैं खोखला। खोखले स्थान में निकले और एक स्थान पर इकट्ठा होकर हम लोगों ने सोचा कि क्या करना चाहिए। जो इसके भाई बंधु थे पानी के, वे सारे एक जगह इकट्ठा हो गए और इकट्ठा <clears throat> सॉरी इकट्ठा होकर उन्होंने सोचा कि इन्हें अब क्या करना चाहिए। यहीं पे, यहाँ पे उन्होंने योजना बनाने की कोशिश की कि आगे क्या करना है उन्हें। कुछ की सम्मति, सम्मति का क्या अर्थ है? सम्मति का अर्थ है विचार। सम्मति का अर्थ है विचार। सम्मति, सम्मति अर्थात विचार। कुछ का विचार था कि यहीं पड़े रहना चाहिए, परंतु उनमें कुछ उत्साही युवा थे, कुछ ऐसे थे कि जो कि बड़े ही उत्साही थे। उनको ये लगा कि वे एक स्वर में उन्होंने कहा कि वे खोज करेंगे, मतलब कि उन्हें क्या अंदर क्या है और किस तरह का है उसे उन्हें ये जानना है। पृथ्वी के हृदय में घूम घूम कर देखेंगे कि भीतर क्या छुपा है। वे ये जानना चाहते थे पृथ्वी के अंदर घूम घूम कर कि उन्हें उसके अंदर क्या छुपा हुआ है। अब हम शोर मचाते हुए आगे बढ़े तो एक ऐसे स्थान पर पहुँचे जहाँ ठोस वस्तु का नाम भी न था। ठोस जो सख्त कोई चीज़ होती है ना उसको ठोस कहते हैं। तो जब वो शोर मचाते हुए सब एक साथ आगे की ओर बढ़े तो उन्होंने ये देखा कि वहाँ पे कोई ठोस वस्तु का नाम भी नहीं था। बड़ी बड़ी चट्टानें लाल पीली पड़ी थी। लाल पीली बहुत सारी चट्टानें पड़ी हुई थी और नाना प्रकार की धातुएँ इधर उधर बहने को उतावली हो रही थी। उतावली का क्या अर्थ है? उतावली का अर्थ है बेचैन। उतावली, उतावली मतलब बेचैन, व्याकुल, बेचैन या व्याकुल। कि बड़ी सारी बड़ी बड़ी जो चट्टानें थी वे जो है बड़ी बड़ी धातु, नाना प्रकार की धातुएँ इधर उधर बहने को उतावली थी। बहुत बहुत सारी उसमें धातुएँ थी पृथ्वी के अंदर जो कि इधर उधर बहने के लिए उतावली, उतावली मतलब विकल या बेचैन, बेचैन। अब इसमें से कुछ प्रश्न है। पृथ्वी के पहला प्रश्न है कि पृथ्वी के भीतर खोखले स्थान तक पहुँचने में बूंद को कितने दूर चलना पड़ा। इस प्रश्न, ये प्रश्न है कि पृथ्वी के भीतर खोखले स्थान तक पहुँचने में पृथ्वी को कितने दूर चलना पड़ा। इस प्रश्न का उत्तर है कि उसको कई मील की यात्रा तय करनी पड़ी, कई मील तक उसे चलना पड़ा। मैं अपने दूसरे भाइयों के पीछे पीछे आ, पीछे पीछे आ, में ये भाई कौन है ये उन्हें पता, मतलब कि मैं अपने दूसरे भाइयों के पीछे पीछे गई। तो इसमें दूसरे भाई कौन थे इनके? दूसरे भाई थे अन्य बूंद। ठीक है, अगला है बूंदे चट्टान में घुसकर कहाँ निकली? बूंदे चट्टान में घुसकर कहाँ निकली? इसका उत्तर है कि बूंदे चट्टान में घुसकर जो है अंदर पृथ्वी के खोखले स्थान से निकली।
अगला प्रश्न है कि उत्साही युवाओं से हमें क्या प्रेरणा मिलती है? उत्साही युवाओं से हमें क्या प्रेरणा मिलती है? उत्साही युवाओं से हमें ये प्रेरणा मिलती है कि हमें निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए, आगे कार्य करते रहना चाहिए, बीच में कहीं रुकना नहीं चाहिए। अब आगे का अवतरण है कि हम लोग अब एक ऐसे स्थान पर पहुँचे जहाँ पृथ्वी का गर्भ रह रह कर हिल रहा था। एक बड़े भी जोर का धड़ाका हुआ, हम बड़ी तेज़ी से बाहर फेंक दिए गए। हम ऊँचे आकाश में उड़ चले। इस दुर्घटना से हम चौंक गए। पीछे पी, देखने से ज्ञात हुआ कि पृथ्वी फट गई है और उसमें धुआँ, रेत, पिघली वस्तुएँ, पिघली धातुएँ अथवा तथा लपटें निकल रही हैं। यह दृश्य बड़ा ही शानदार और इसे देखने की हमें बार बार इच्छा हो रही थी। ये अवतरण है इसका। इसमें जो है पहला प्रश्न है कि इसमें जो आ, मतलब कि ये जो घूमते घूमते जब धरती के नीचे गई तो वहाँ उन्होंने देखा कि ये धरती का जो गर्भ है, गर्भ यानी कि भीतर का हिस्सा, भीतरी हिस्सा जो है वो वहाँ पे हिल रहा था। फिर जब वो उसके अंदर एक बहुत बड़ा सा धमाका हुआ, उसके बाद धमाका होने से ये सब बाहर की ओर, पानी की बूंद जो है वो सब बाहर की ओर फेंक दी गई। हम ऊँचे आकाश में उड़ चले और इस प्रकार वे ऊँची ऊंचाई की ओर उड़ चले उड़ चले और इस जो ये जो दुर्घटना हुई उस दुर्घटना से वे जो है चौंक पड़े। पीछे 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 देखने पर उन्हें पता चला कि बाहर बहुत चट्टान में से धुआँ, रेत और पिघली बहुत सारी धातुएँ ये सब निकल रही हैं और साथ साथ आग की लपटें निकल रही हैं। ये दृश्य बड़ा ही शानदार था और इसे देखने की बार बार इन्हें इच्छा हो रही थी। ठीक है, अब आगे जो है इसका प्रश्न है कि पृथ्वी का गर्भ क्यों हिल रहा था? क्योंकि अंदर गर्मी के कारण ज्वालामुखी फटने वाला था। ठीक है, पृथ्वी का गर्भ क्यों हिल रहा था? क्योंकि ज्वालामुखी के कारण, ज्वालामुखी जो फटने वाला था तो उसके कारण जो है पृथ्वी का गर्भ हिल रहा था। पृथ्वी के नीचे से क्या क्या तत्व निकला? पृथ्वी के तत्व से, पृथ्वी के नीचे से धुआँ, रेत, लौह धातुएँ और लपटें निकली। आज बस इतना ही, फिर अगली कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवाद।